पूरा देश गठबंधन से जूझ रहा है। 2014 में सरकार बनी, 38 दलों को मिला के सरकार बनी। किसी भी प्रदेश में चुनाव हो रहे हैं तो वहाँ गठबंधन करके ही लोग चुनाव लड़ रहे हैं। तो ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये दोनों दगे हुए कारतूस हैं। 2017 के चुनाव में आपने दोनों का रिजल्ट जोड़ लीजिए, समझ में आ जाएगा। और जहाँ तक दोनों एक दूसरे के घोर विरोधी रहे हैं, आज दोनों मिले हैं तो दोनों वोट मिलने से थोड़ी ताकत बढ़ी है, हम इसको इग्नोर नहीं कर सकते। भारतीय समाज पार्टी और भारतीय जनता पार्टी का जो गठजोड़ है, हमने बीजेपी के विरोध कब बोला है यही खाली हमको समझा दीजिए। सच कहना बगावत है तो समझो हम बागी हैं।
सवर्णों को आप रिजर्वेशन के लिए काफ़ी समय से लड़ रहे हैं।
देखिए, हम उसका स्वागत करते हैं, 10% रिजर्वेशन जो लागू किया, लेकिन हम माननीय मोदी जी से, माननीय अमित शाह जी से, माननीय योगी जी से कह रहा हूं कि अगर गरीब सवर्णों पे इतने मेहरबान है, एक हफ्ते के अंदर पूरी कार्रवाई पूरा कर लिए, तो 27% आरक्षण के विभाजन करके उन गरीबों के विषय में जो कश्यप, निषाद, बिंद, पाल, प्रजापति है, दुनिया अंसारी है, जो पिछड़ी जातियों में अति पिछड़े हैं, उनको हिस्सा दिलाने के लिए क्यों नहीं याद आता है? क्या कारण है? खाली सिर्फ वोट लेने के लिए बाजा बजा रहे हो। ये ड्रामा ओमप्रकाश राजभर नहीं बर्दाश्त करता।
तो भाजपा ड्रामा कर रही है इसका मतलब।
बिल्कुल कर रही है। अगर ये इसको विभाजन क्यों नहीं करते हैं, क्या कारण है?
सर आप आप भी आप भी तो सर भाजपा के मंत्री हैं तो फिर भाजपा छोड़ देंगे।
नहीं, आपको भ्रम है, यही तो बात है, भ्रम है। हम भाजपा के मंत्री नहीं हैं, हमारी अपनी खुद की एक पार्टी है, भारतीय समाज पार्टी। हम अपनी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। हमारा समझौता भारतीय जनता पार्टी से है। भारतीय जनता पार्टी से हमको 8 सीटें मिली थी, 4 जीते हैं और उनको 125 सीट जितवाया हूं पूर्वांचल में। आप जाएंगे पूर्वांचल में तब आपको ओमप्रकाश राजभर की समझ में आएगी। अभी तो हम अलीगढ़ में नहीं ना समझ में आ रहा है।
तो लोकसभा चुनाव संग लड़ेंगे?
2019 में सर लोकसभा की कितनी सीटें आप मांग रहे हैं भाजपा से?
हाँ, देखिए, हम सीट नहीं मांगते हैं। हमारे लिए अति पिछड़ों का आरक्षण महत्वपूर्ण है, इसको विभाजन कर दें, रिपोर्ट लागू कर दें। हाँ,
गठबंधन के तहत कितनी सीटें आप चाहते हैं भाजपा से?
हम सीट नहीं चाहते हैं, हम विभाजन चाहते हैं।
अगर नहीं होता है तो क्या करेंगे?
जब भाजपा नहीं चाहेगी, नहीं करेगी, तो हम अस्सियों सीट पे चुनाव लड़ेंगे। हम किसी के साथ जाने वाले।
कितने दिन का अल्टीमेटम दिया है भाजपा को आप?
100 दिन का, आज 13 दिन हो गया,
सौ दिन का। सौ दिन में वो मतलब
13 दिन हो गया है। <laughs> 100 दिन का दिया हूं, 100 दिन के बाद तय कर लूंगा रास्ता, अकेले लड़ूंगा चुनाव, ना किसी के साथ नहीं जाऊंगा।
कांग्रेस को गठबंधन।
पल रहा था, क्या कहेंगे इस पे?
भैया मेरे, अगर मुझे मालूम होता तो अपने समधी को वेटिंग में वो पड़ा हुआ है बीएसए का चार्ज दिलाने के लिए, मैं अमित शाह से लेकर के, योगी जी से लेकर के, अब सुनील बंसल से लेकर के, महेंद्र पांडे से, सबसे कम से कम दर्जनों बार कह डाला, लिख के दे डाला, लेकिन नहीं हो पाया आज तक। अगर मैं जानता कि मेरा निजी सचिव इतना पावरफुल है तो मैं उसी से कह देता तो वो करवा देता।